तो CPVC pipe होता क्या है? सबसे पहले CPVC pipe जो होता है वो हॉट वाटर के लिए इस्तेमाल होता है। थंबनेल में भी देखा हुआ है और ट्रेलर में भी आपने देखा हुआ है कि पाइप कितना राउंड टर्न होता है। तो आइए चलते हैं मोबाइल के स्क्रीन पर और देखते हैं पूरा वीडियो। Thank you.
तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं हमारा वीडियो। तो ये रहा सब में पहले CPVC पौना इंच का एल्बो। इसे बेंड भी कहा जाता है 90 डिग्री का। तो ये जहाँ जहाँ हमारे जो साइड पे टर्न होते हैं, वहाँ पे हम ये 90 डिग्री एल्बो को इस्तेमाल करते हैं। ये पौना इंची CPVC 90 डिग्री का बेंड है। आप वीडियो में देख सकते हैं यहाँ पे मोटर को हमने टर्न किया हुआ है। तो जहाँ पे 90 डिग्री होता है, वहाँ पे हम ये इस्तेमाल करते हैं, जहाँ पे 90 डिग्री टर्न करना होता है। अगला आया है सॉकेट। इसे हम जॉइंट सॉकेट कपलिंग कहते हैं। इसके सब एक ही नाम है। तो ये भी आधा इंच से दो इंच तक अवेलेबल होता है। जहाँ पे हमें जो जॉइंट होती है, जैसे 20 फीट पाइप 10 फीट पाइप होता है, वहाँ पे हमें कनेक्ट करना होता है तो हम ये कॉलर का इस्तेमाल करते हैं। तो आपको समझ आ गया होगा ये कॉलर को कहाँ पे इस्तेमाल करते हैं। इसे जॉइंट करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, रनिंग पाइप के अंदर इसको इस्तेमाल किया जाता है। अगला आया टी। ये आधा इंच से दो इंच तक का टी अवेलेबल होता है मार्केट में। जहाँ पे हमें एक रनिंग लाइन में अगर हमें एक पॉइंट एक्स्ट्रा देना होता है तो वहाँ पे हम इसको टी का इस्तेमाल करते हैं। आप बॉल वॉल के साइड में देख सकते हैं, एक रनिंग पाइप आगे गया हुआ है और हमने एक लाइन साइड में दिया हुआ है। इसे हम इस्तेमाल करते हैं, जो एक्स्ट्रा लाइन अगर हमें देना है तो यहाँ पे हम टी का इस्तेमाल करते हैं। अब यह आया शू। ये 45 डिग्री बेंड भी कहा जाता है और इसे रेगुलर लैंग्वेज में शू भी कहा जाता है। तो ये रहा हमारा आधा इंच से दो इंच तक का अवेलेबल होता है मार्केट में। तो शू का इस्तेमाल जहाँ पे हाफ टर्न करना होता है तो वहाँ पे इस्तेमाल करते हैं। 90 डिग्री बेंड में क्या होता है गैस, तो प्रेशर पानी का कम होता है। इसके लिए ज़्यादातर प्लम्बर ये 45 डिग्री का शू इस्तेमाल करते हैं। आप साइड में वीडियो में देख सकते हैं। तो यहाँ पे जो है दो शू लगा के हमने प्रेशर को कंटिन्यू रखा हुआ है। ये हुआ एंड कैप। एंड कैप का इस्तेमाल जो है गाइस, ये किसी भी पॉइंट को स्टॉप करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। अब यहाँ पे हमने टेस्टिंग के लिए क्या किया था, पानी लीकेज बंद था तो वहाँ पे हमने रनिंग पाइप को कट किया और वहाँ पे हमने ये एंड कैप को इस्तेमाल किया। यहाँ भी देख सकते हैं आप। तो इस तरीके से हम एंड कैप का जो है वो इस्तेमाल चालू पानी को रोकने के लिए कर सकते हैं। तो अगला प्रोडक्ट हमारा आता है <clears throat> रेड्यूसर। आप देख सकते हैं वीडियो में ये एक बाई पौन का रेड्यूसर है। रनिंग पाइप को अगर छोटा या बड़ा करना होता है तो वहाँ पे हम ये रेड्यूसर को इस्तेमाल करते हैं।
उसके बाद आया बॉल वॉल। जहाँ जहाँ पे मोटर, वाटर टैंक वगैरह रहता है, वहाँ पे हम बॉल वॉल का इस्तेमाल करते हैं। अगर पानी वगैरह लीकेज हो गया तो बॉल वॉल से हम इसको बंद करके इस्तेमाल करते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं हर टैंक के आगे एक बॉल वॉल इस्तेमाल किया जाता है। प्लस ये जो मोटर के पास तीन चार पॉइंट दिए हुए हैं, एक भरने के बाद, एक टाकी भरने के बाद एक एक्स्ट्रा पॉइंट, तो इसको ऑन ऑफ करने के लिए बॉल वॉल का इस्तेमाल किया जाता है। आप देख सकते हैं वीडियो में साइड में। तो जहाँ जहाँ पे पॉइंट है वहाँ पे हम वॉल लगाते हैं। जिस तरीके से हमें यूज़ करना है, एक वॉल बंद करते हैं और दूसरा वॉल चालू करके हम वो वॉल का इस्तेमाल करते हैं। अगला प्रोडक्ट है यूनियन। यूनियन गाइस बहुत ज़रूरी चीज़ होती है। किसी भी टैंक को या किसी मोटर को अगर बिना कट किए हुए अलग करना होता है तो हम वो यूनियन का इस्तेमाल करते हैं। अब आप साइड में हर टैंक के सामने आप देख सकते हैं और मैं भी निकाल ओपन करके दिखा रहा हूँ। इस तरीके से हम अलग कर सकते हैं। बोर के आगे हो, ये मोटर के आगे हो, हम वहाँ पे यूनियन का इस्तेमाल करते हैं ताकि मेंटेनेंस के टाइम पर इसको अलग करके यूज़ करके वापस फिट किया जा सके। तो अगला प्रोडक्ट है, बहुत ही खास ये है आधा इंच का ब्रास एल्बो। इसमें आधा पौना ये सब साइज़ में ब्रास एल्बो अवेलेबल होते हैं। जहाँ जहाँ पे हमें नल वगैरह पॉइंट देना होता है, आप देख सकते हैं गीज़र का पॉइंट, तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, ये ब्रास एल्बो को इस्तेमाल किया जाता है ताकि आगे नल, कॉक या जो भी हमारे जो चीज़ें होती है गीज़र के पॉइंट वगैरह हम वहाँ पे इस्तेमाल करते हैं, तो इसे ब्रास एल्बो कहा जाता है। यह रहा हमारा बुशिंग। जैसे हमने रेड्यूसर का इस्तेमाल किया वैसे ही चालू जगह पे ही हमें रेड्यूस करना होता है तो हम बुशिंग इस्तेमाल करते हैं। और ये रहा रेड्यूसर, आप देख सकते हैं साइड में जहाँ जहाँ पे हमें जगह पे ही चेंज करना है वहाँ पे हम इस्तेमाल करते हैं। और ये जैसे ब्रास एल्बो था सेम एज it is ये ब्रास एफ टी ए कहा जाता है, फीमेल थ्रेड अडेप्टर। ये भी जहाँ पे स्ट्रेट लाइन में अगर हमें बेंड में अगर ब्रास नहीं लगाना है तो स्ट्रेट में हम ये ब्रास एफ टी इस्तेमाल कर सकते हैं। अगला प्रोडक्ट आया है, ये इसे कहते हैं brass M T A male thread adapter. जिधर जिधर डाइवर्टर की सिस्टम लगाई जाती है आप फोटो में देख सकते हैं, डाइवर्टर हो फ्लश कॉक हो वहाँ पे वो इस्तेमाल होता है। साथ में ये ब्रास टी भी आप देख सकते हैं रनिंग में, जहाँ पे चालू पॉइंट में अगर हमें एक्स्ट्रा नल वगैरह देना होता है तो वहाँ पे हम ये ब्रास टी का इस्तेमाल करते हैं। ये रहा वाटर टैंक का जो टैंक निप्पल होता है, हर टैंक के आगे जो है हम इसको इस्तेमाल करते हैं, टैंक कनेक्टर कहा जाता है। अब इसे थ्रेड होता है, मैं आपको आगे दिखाऊंगा इसको हम पाइप में कैसे कनेक्ट करना है। उसके बाद ये आता है हबसेट बेंड, स्टेप ओवर बेंड भी इसे कहा जाता है। मानो आपके एक लाइन स्ट्रेट आई हुई है और हमें अलग से और एक लाइन देनी है, उसके लाइन के ऊपर से लाइन आए तो हम ये स्टेप ओवर का इस्तेमाल करते हैं ताकि एक रनिंग पाइप को डिस्टर्ब ना हो। ये रहा हमारा सॉल्वेंट।
उसके बाद अगले प्रोडक्ट पर हम चलते हैं। अभी समझे ये आपका एक यूपीवीसी पाइप है और एक सीपीवीसी पाइप आया हुआ है, तो हम उसे जॉइंट कैसे करें। ये एक प्रोडक्ट बहुत अच्छा आता है। अभी आप देख सकते हैं ये जॉइंट नहीं हो सकता, ये पाइप का सिर्फ थिकनेस दिखा रहा हूँ मैं। अभी मैं आपको कॉलर में भी जॉइंट करके दिखाता हूँ। ये दिखने में आपको एक जैसे दिखेगा, पर माइनर जो है इनके दोनों में डिफरेंस होता है। अभी ये हमने एक पाइप के कनेक्टर में जॉइंट किया कपलिंग में, तो गाइज आप देख सकते हैं ये ठीक से फिट नहीं होगा, ये नीचे गिर रहा है। दिखने को आपको जब दिखाया तो एक ही जैसे दिख रहा था, पर इसमें जो है डिफरेंस होता है, ये बैठेगा ही नहीं। आप सी पी वी सी सॉल्वेंट लगाएंगे तो प्रॉब्लम आएगा, वो भी निकल जाएगा। ये रहा ट्रांजिशन बुशिंग, इसे हम ट्रांजिशन बुशिंग कहते हैं। तो अब इसे क्या करना है, हमें यू पी वी सी के पौना बाय आधा के रेड्यूसर में जॉइंट करें। अभी आप देख सकते हैं पौना के यू पी वी सी में भी ये पाइप नहीं जॉइंट होगा। तो इसको हम क्या करें, सिंपली ट्रांजिशन बुशिंग को लगाए, इसको सुलोचन लगा के फिक्स करते हैं। मैं आपको सैंपल के लिए उतना दिखा रहा हूँ। उसके बाद करना क्या है हमें गाइस, ये ट्रांजिशन बुशिंग को जो है हम यहाँ पे ये पौना इंच के ट्रांजिशन बुशिंग में सी का पाइप लगाएंगे। अब ये फिक्स हो गया। अब सामने जो यूपीवीसी का रेड्यूसर रहने से हम यूपीवीसी का पाइप लगाएंगे। अब देख सकते हैं गाइस ये कम्प्लीटली अच्छे तरीके से फिक्स हो गया। अब ये निकलेगा नहीं। जहाँ पे ट्रांजिशन बुशिंग नहीं होगा तो वहाँ पे भी हमारे लिए और एक एक ऑप्शन है, बट ये कंपनी से दिया हुआ बहुत ही अच्छा है और परफेक्ट प्रोडक्ट है। ये परफेक्टली अभी ज्वाइन हो गया है। ये पौना आधा रेड्यूसर, उसे ट्रांजिशन बुशिंग कहा जाता है। अब ये रहा ब्रास एफ टी और एम टी। तो हमें करना क्या है, एक सी पी वी सी का ब्रास एम टी लेना है और यू पी वी सी का ब्रास एफ टी लेना है। तो हमें इसे इमरजेंसी के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं जहाँ पे ओपन लाइन हो। तो हम ये इसके अंदर फिक्स कर दिया। अब यहाँ पे सी पी वी सी पाइप इधर बैठेगा जहाँ पे सी पी वी सी का एम टी है और यू पी वी सी के एफ टी में ये यू पी वी सी का पाइप हो गया। ये गाइस सिर्फ इमरजेंसी के लिए हम इस्तेमाल कर सकते हैं। कंसील्ड में कंपलसरी आप जो है ट्रांजिशन बुशिंग का ही इस्तेमाल करें, वहाँ पे आप ये इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पे भी ये फिक्स हो गया और वापस आगे से आप जो है C P V C pipe connect कर सकते हैं। ये सिंपल तरीका है। बहुत लोग पूछते हैं यू को सी कैसे करें, तो ये दो तरीके से हम इस्तेमाल कर सकते हैं। अगला जो प्रोडक्ट है टैंक निप्पल पास मैंने बताया था, तो सी पी वी सी के जितने भी टैंक निप्पल आते हैं वो कंपलसरी थ्रेड में आते हैं। ये रहा एफ टी, एक इंच का एफ टी है। ये हर साइज़ में आता है, आधा इंच से लेके दो इंच तक। तो हमें सिंपली गाइस करना क्या है, यहाँ पे थ्रेड है और वाइसर है, तो टैंक निप्पल को हमें क्या करना है, यहाँ पे साइज़ के हिसाब से वो एफ टी ले और ये फिक्स कर दे। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ से फिक्स होने के बाद ये आपको डायरेक्ट इसके अंदर एक इंच जो भी आपका साइज़ होगा वो साइज़ का एफ टी लगाए और वहाँ से बॉल वॉल लगा हो या यूनियन लगा के आप उसको कनेक्शन आप टैंक का दे सकते हैं। ये रहा टैंक निप्पल कनेक्शन का डिटेल। अगला जो नया प्रोडक्ट अभी हर कंपनी ने लॉन्च किया है वो है कंसील्ड वॉल, जहाँ पे मैंने आपको बताया था ब्रास एम टी का इस्तेमाल किया जाता है तो लीकेज का डर था। तो अब कंपनी ने डायरेक्टली, हर कंपनी ने अभी जो है ये कंसील्ड वॉल डायरेक्ट अभी दिया हुआ है। ये पौना इंच का कंसील्ड वॉल है। ये पौना इंच का ब्रास टी नहीं है, इसका साइज़ थोड़ा सा बड़ा आता है। तो आप ये मत समझना कि ये आधा इंच का ब्रास टी है। तो अब करना क्या है, कंपनी का एक सेट आता है, यहाँ पे हम इसको फिट कर देते हैं। उसके एक बेनिफिट क्या है, इसके हर पार्ट अवेलेबल होते हैं कंपनी के। तो हमने ये सिंपल फिट किया। तो अभी हमारे को ब्रास एम्प्टी लगाने की ज़रूरत नहीं है, यहाँ पे हम डायरेक्ट पाइप जॉइंट कर सकते हैं, जिसके वजह से हमारा लीकेज का जो डर है वो कम हो जाएगा। आप देख सकते हैं ये कंसील्ड वॉल, ये अभी जल रिसेंटली लॉन्च हुआ है और बहुत अच्छा मार्केट में अभी इसको रिस्पांस भी आ रहा है। यहाँ पे एरो जो दिखाया हुआ है, ये एरो के थ्रू हम पानी का डायरेक्शन सेट करें। अगर स्टेट में लगा रहे हैं तो आप देख सकते हैं जहाँ से पानी का फ्लो आता है उसको उसके अपोजिट साइड एरो लगाए और एरो उसको वाटर फ्लो की तरफ करे। अगला जो प्रोडक्ट है गाइज, ये है एनआरवी, नॉन रिटर्न वॉल। ये जो गाइज इस्तेमाल होता है जहाँ पे हम बोरवेल वाटर टैंक वगैरह जो होती है, अंडरग्राउंड वाटर टैंक, वहाँ पे हम ये एनआरवी का इस्तेमाल करें, जिससे पानी एक बार ऊपर टेरिस पर भरने के बाद रिटर्न ना आए। ये ज़्यादातर बोर के बाहर इस्तेमाल होता है और जो होता है हमारा सोलर वाटर हीटर में भी हम वहाँ पे इस्तेमाल करते हैं, ताकि बाहर की वो रिटर्न वो पानी सोलर में ना जाए या फिर कोल्ड वाटर के पास हमारा रिटर्न ना जाए। इसको कंपनी ने बहुत बेहतरीन तरीके से बनाया हुआ है। इसको साफ़ करना भी बहुत ईजी है। आप देख सकते हैं इसको ओपन किया, यूनियन की तरह ही है ये। इसको हमने यहाँ पे ओपन करने के बाद इसको थोड़ा सा, ये रबर वाइसर है, यहाँ पे एक बॉल है, तो ये बॉल के थ्रू ये ऑन ऑफ हो जाता है। तो बहुत सिंपल प्रोसेस है। हम इसको साफ़ कर दिए, वापस लगाए, वाइसर को घूमने देना नहीं है, वाइसर पे ही सब टिका हुआ होता है डिटेल। तो ये हमने फिक्स कर दिया। इसको भी कंपनी ने बहुत अच्छा प्रोडक्ट बनाया हुआ है। बहुत कॉस्ट जाता था, लेकिन ये अभी आने से कॉस्ट अभी हमारा बचत हो जाएगा। इसको भी आप एरो देख सकते हैं, तो वाटर का फ्लो है उस तरीके से ये एरो लगाए, हॉरिजॉन्टल भी और वर्टिकल भी हम इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। I hope guys आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, तो लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूले। आप बने रहे आपके अपने।